Part 1 में जो भी नामांकन लेने वाले हैं बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, आपको 26 जून से कॉलेज में है जो आपको Form भरना है। अगर आप कॉलेज में वो Form नहीं भरते हैं तो आपका जो है Admission जो है वो कैंसिल माना जाएगा। Form नहीं भरने वाले का नामांकन जो है वो यहाँ पे रद्द हो जाएगा। तो चाहे आप BA, BSc, BCom Part 1 में Admission ले रहे हैं या आप किसी भी स्ट्रीम में Admission ले रहे हैं, आप सभी को यहाँ पे 26 जून से कॉलेज में यानी कि कल मंडे से आपको कॉलेज में Form भरना है। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा कैसे आपको Form भरना है और कैसे जो है आपको वहाँ पे Form जो है वैलिडेट किया जाएगा, काउंसलिंग भी किया जाएगा। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर अपडेट सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहे। यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि नामांकन के लिए आपका न्यू शेड्यूल जो है वो यहाँ पे जारी किया गया है। विश्वविद्यालय की ओर से नामांकन नए सत्र की शुरुआत को लेकर कुलपति ने यहाँ पे साफ साफ घोषित कर दिया है कि 26 जून से जो है आपका छात्र छात्राओं का नामांकन जो है शुरू होगा और उसके बाद जो है दूसरी Merit List जो है फिर से यहाँ पे जारी किया जाएगा और इसके लिए शेड्यूल भी जारी किया जाएगा। तो पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलते हैं कि कैसे आपको चेक करना है कि आपको Form क्या भरना है और कहाँ जाके आपको Form भरना है। बिल्कुल ध्यान से देखते रहिएगा। मैं सीधे आपको बिहार हेल्प पे लेकर आया हूँ और सीधे आपको बिहार हेल्प डॉट इन यहाँ पे लेकर चलता हूँ, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे जो भी छात्र यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई किए थे उनका जो है Merit List जो है वो नाम आया था और Merit List के बाद जो है फिर से यहाँ पे एक बार जो है Admission जो है वो यहाँ पे शुरू कर दिया गया था। और ऐसे में जो छात्र का Merit List पहले आ चुका है वो यहाँ पे सोच रहे हैं कि उनका दोबारा Merit List अगर यहाँ पे आ रहा है तो वहाँ पे उनका नाम होगा या नहीं होगा, ये सभी छात्रों में कन्फ्यूजन है, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ पे समझ लीजिएगा कि कैसे आपको क्या करना है। अगर फिर से आपका Merit List में नाम आएगा तो क्या आपका नाम रहेगा अथवा नहीं रहेगा, इसके बारे में भी यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले बात करें भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में, तो यहाँ पे बता दें कि यहाँ पे पहले एक बार Merit List जो है वो जारी हो गया था, उसके बाद जो है फिर से यहाँ पे Admission जो है वो यहाँ पे शुरू किया गया और 24 तारीख तक जो है वो यहाँ पे फिर से आपका Admission लिया गया। अब इसके बारे में बोला गया है कि आप यहाँ पे फिर से जो है अब जो है छब्बीस जून को 26 जून को जो है आपको Admission जो है वो आपको कॉलेज में जाके कराना होगा, जिसके लिए आपको Merit List जो है फिर से यहाँ पे अपडेट किया गया है और इस अपडेटेड Merit List को आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए ये जो व्यू वाला बटन है जिसके सामने आप व्यू बटन दिख रहे हैं, यहीं से आप Merit List जो है वो अपना डाउनलोड कर पाएंगे, जो कि भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के हैं, ठीक है। व्यू वाले बटन पे आप क्लिक करके आ, किसी भी स्ट्रीम में आ, किसी भी सब्जेक्ट का यहाँ पे आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए मैं व्यू पे क्लिक किया आ, तो यहाँ पे मैं पहले ही डाउनलोड कर लिया हूँ, लेकिन फिर से आपको दिखाने के लिए यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। देखिए तो यहाँ पे इस तरीके से आपको Merit List जो है वो आपको यहाँ पे खुल जाएगा। आप अपने सब्जेक्ट का यहाँ पे डाउनलोड करेंगे तो देखिए ये आपका Merit List खुल गया। यहाँ पे आपको नाम है स्टूडेंट का नाम देखने को मिलेगा। कौन से कॉलेज में जाके आपको Form भरना है उस कॉलेज का नाम आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आप कॉलेज में Form नहीं भरते हैं, आपका फर्स्ट चॉइस का कॉलेज मिल गया है, तो आपका नामांकन जो है वो यहाँ पे रद्द कर दिया जाएगा। यानी कुल मिलाकर आपको Form जो है भरना ही भरना है, एडमिशन आपको कराना ही कराना है। जिसका भी नाम आ गया है उसको एडमिशन कराना ही होगा। अपना नाम देखने के लिए आप अपना नाम कैसे देखेंगे, क्योंकि बहुत सारा पेज है इसमें, तो आपको सर्च बटन पे जाना है और जो भी आपका नाम है वो यहाँ पे आपको, जो भी आपका नाम है वो आपको नाम यहाँ पे क्लिक कर लेना है। जब क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे सर्च बटन पे आपको क्लिक करना है। सर्च बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका अगर Merit List में नाम होगा तो आपका नाम यहाँ पे शो करेगा और कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है वो भी यहाँ पे शो करेगा। जैसे इनका नाम यहाँ पे शो किया है एमडीडीएम कॉलेज मुजफ्फरपुर का, और यहाँ पे आपको एडमिशन लेने के लिए बोला गया है, तो आप इस कॉलेज में जाकर जो है एडमिशन लेंगे। ठीक है, कब से कब तक एडमिशन चलेगा तो इसके लिए अभी अपडेट आना बाकी है। बस आपका स्टार्टिंग डेट है कि 26 जून से आपका एडमिशन चलेगा, तो लास्ट डेट का वेट बिल्कुल नहीं करना है, आपको हर हाल में जाके एडमिशन लेना है। अब बात करेंगे कि एडमिशन में जो Form भरा गया है कि जो दोबारा छात्र यहाँ पे ऑनलाइन किए हैं, जैसे कि मान लीजिए कि जो तीन दिन चार दिन का मौका दिया गया, जो भी मौका दोबारा यहाँ पे दिया गया, छात्र यहाँ पे फिर से ऑनलाइन किए हैं, तो छात्रों का यहाँ पे कहना है कि जो Merit List है इसमें मेरा नाम अभी तक शो नहीं हो रहा है, तो क्या मेरा नाम अपडेट किया जाएगा। देखिए यूनिवर्सिटी की ओर से साफ साफ मेंशन किया गया है कि 26 जून से आपका एडमिशन जो है वो शुरू कर दिया जाएगा और इसी बीच जो है न्यू Merit List उसमें ऐड करके यहाँ पे ब्राबू का आपको ऐड कर दिया जाएगा अगर आप फिर से ऑनलाइन किए हैं ऑनलाइन किए हैं तो। ठीक है, अब देखिए कॉलेज जब जाइएगा तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, जो डॉक्यूमेंट आपके कॉलेज में लगेंगे। ठीक है, अगर आपका नाम आ गया है तो सबसे पहले आपको जो है एसएलसी या सीएलसी, अगर कॉलेज से ट्वेल्थ पास किए हैं तो आपके पास सीएलसी हर हाल में होना चाहिए, इसके बिना आपको घर वापस भेज दिया जाएगा। अगर आप बिहार बोर्ड के नहीं हैं तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, तो ही आपका एडमिशन होगा। अगर सीबीएसई से हैं तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। किसी परिस्थिति में अगर किसके पास मार्कशीट नहीं है या कोई भी डॉक्यूमेंट की कमी हो रही है, खास करके कॉलेज वाले डॉक्यूमेंट्स की कमी हो रही है, सर मेरे कॉलेज में अभी नहीं मिला है, उस परिस्थिति में कॉलेज से आपको जहां आप एडमिशन ले रहे हैं वहां से 10 से 15 दिन का आपको टाइम दिया जाता है। लेकिन टाइम तो दिया जाएगा, लेकिन आपको मार्कशीट की जीरोक्स या जो ऑनलाइन किए थे वो आपको यहाँ पे जमा करना होगा इस परिस्थिति में अगर आपके पास नहीं है तो। ठीक है, और जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट की बात है तो बिना माइग्रेशन का आपका एडमिशन नहीं होता है, बिना सीएलसी का। अगर आप जब तक वो सीएलसी जमा नहीं करेंगे आपका एडमिशन जो है वो आपका पेंडिंग में रहेगा। जैसे ही सीएलसी जमा करेंगे आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा, इसके लिए कॉलेज आपको टाइम भी देगी। तो ये तो हो गया। उसके बाद जो ऑफ़र लेटर है वो ऑफ़र लेटर यहाँ पे डाउनलोड कर लेना, यानी अपने नाम के साथ जो है किस कॉलेज में आपका नाम गया है, उस पेज को आप प्रिंट आउट करवा लेंगे। जो अभी मैंने दिखाया नाम, उसको पेज को आपको प्रिंट आउट निकलवा लेना है साइबर कैफ़े जाकर, और उस प्रिंट आउट को लेकर उस कॉलेज में जाना है ताकि वहाँ पे शो हो सके कि आपका नाम उसी कॉलेज में है। कॉलेज को पता कैसे चलेगा कि आपका नाम मेरे कॉलेज में है, तो इसलिए आपको वहाँ पे वो दिखाना होगा, Form में सबमिट करना होगा। उसके बाद टेंथ का जो आ, सारे डॉक्यूमेंट है वो भी लगेंगे, ट्वेल्थ के सारे डॉक्यूमेंट वो भी लगेंगे। उसके बाद जो आप जाति वहाँ पे मेंशन किए हैं, जैसे कोई ई डब्ल्यू एस दिया है, कोई ओ बी सी दिया है, कोई एस सी दिया है, कोई एस टी दिया है, तो जिस जाति के अंदर जितना परसेंट कटअप पे आपका Merit List में नाम आया है उस जाति का सर्टिफिकेट आपके पास ओरिजिनल और साथ ही साथ फ़ोटोकॉपी भी होनी चाहिए। अगर आपका ओरिजिनल नहीं रहेगा, सिर्फ फ़ोटोकॉपी रहेगा, तो भी आपका Merit List में नाम जो आया है उसे सही नहीं माना जाएगा और आपका एडमिशन नहीं लिया जाएगा। ठीक है, तो जाति प्रमाण पत्र के अगर छूट लिए हैं तो आपको सबमिट करना ही होगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बता दें कि जैसे यहाँ Form काउंसलिंग आपका हो जाएगा, सब कुछ सही हो जाएगा, तो वहाँ पे आ, मिलान वहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा कि आपका सब कुछ सही है, तो आपको वहाँ पे एडमिशन के लिए बोला जाएगा। एडमिशन Form आपको वहाँ पे फिल करना होगा, जिसके चार्जेज आपको लग सकें। ठीक है, चार्जेज जो है तीन हज़ार रुपये के आसपास जो है वो आपको पे करने होंगे। पच्चीस सौ से तीन हज़ार, किसी किसी में पैंतीस सौ भी लग सकता है। इतना पेमेंट आपको करना होगा। पेमेंट करने के बाद जो है आपको स्लिप दे दिया जाएगा और आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। अगर आपको कॉलेज पसंद नहीं है तो कॉलेज पसंद नहीं है फिर भी आपको एडमिशन लेना है, क्योंकि यूनिवर्सिटी ने साफ साफ मेंशन कर दिया है कि जिसका नाम पहली Merit List के आपका पहले कॉलेज में आ चुका है, यानी चॉइस जो पहला कॉलेज था उसी में अगर आपका नाम आ गया है तो आपको हर हाल में एडमिशन लेना होगा। अगर आप किसी भी कारणवश एडमिशन नहीं लेते हैं तो एडमिशन की पूरी प्रक्रिया से आप बाहर हो जाएंगे और आपका second Merit List में या अन्य Merit List में नाम नहीं आएगा। उसके बाद जो है जब सारी प्रोसेस समाप्त हो जाएगी तो कॉलेज जो है फिर से आपको spot admission का मौका देगी। जो छात्र ऑनलाइन नहीं कर पाए हैं वो spot admission के तहत एडमिशन करा सकते हैं। Spot admission क्या है, कैसे Form भरा जाता है spot admission का, इसमें मैंने ऑलरेडी जो है वीडियो बना रखा है, वो नहीं देखें होम पेज में जाके देख लीजिएगा, या Telegram Group का लिंक है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, वहाँ भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और Telegram Group में आपका spot admission वाला वीडियो भी आपको मिल जाएगा। तो गाइस सारी जानकारी यहाँ पे समझा दी गई है। 26 जून से जाकर बराबर यूनिवर्सिटी के जितने भी कॉलेज हैं आप वहाँ पे जाकर एडमिशन ले सकते हैं जिस कॉलेज में आपका नाम है। तो गाइज मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। जो भी अपडेट आएगी यूनिवर्सिटी की तरफ से सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा।